भाई देखिए, कुछ ऐसे स्टूडेंट रहते हैं जो बोर्ड के एग्जामिनेशन देने जाते हैं और उस समय उनको कोई भी क्वेश्चंस का आंसर नहीं पता रहता है। वो सिर्फ खाली हाथ बैठे रहते हैं, कुछ भी नहीं लिखते हैं और स्ट्रेस में चले जाते हैं कि हम बोर्ड के एग्जामिनेशन में कुछ नहीं लिख रहे हैं, कुछ हमको याद ही नहीं आ रहा है, तो हम बोर्ड के एग्जामिनेशन में फेल हो जाएंगे। Don't worry, इस चैनल के माध्यम से 100% हम आपको ट्रिक्स एंड टिप्स देने वाले हैं, जिसको यकीनन मान लीजिए अगर आप लोग फॉलो करते हैं बोर्ड के एग्जामिनेशन में आपको एक भी क्वेश्चंस नहीं आ रहा है तो किस तरीके से आपको पासिंग मार्क्स 100% मिलने वाला है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट क्यों ना हो। तो बस आपको इस टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करना होगा और कुछ ना कुछ आपको वहां पे लिख कर आना होगा, कौन कौन से टिप्स को फॉलो करना होगा। इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही जबरदस्त तरीके से हम देने वाले हैं इंफॉर्मेशन। तो इसी तरीके से इंटरेस्टिंग वीडियो मेरे चैनल के माध्यम से चाहिए तो आप लोग चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और साइड में बेल का आइकन होगा उसे आप लोग प्रेस जरूर से कर लीजिएगा, ताकि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, जब आप बोर्ड के एग्जामिनेशन देने जाते हैं तो उसमें आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन नहीं आता है तो आप स्ट्रेस में चले जाते हैं। तो कुछ ना कुछ आपको अपने माइंड के तौर तरीके से हिसाब से टेक्निक लगानी होगी। सबसे पहले खुद पर आपको कॉन्फिडेंस बनाना होगा 100 में 100%, यानी कि आपको सबसे पहले अपने ऊपर कॉन्फिडेंस बनाना है, उसके बाद से थिंकिंग और उसके बाद से मास्टर माइंड टेक्निक आपको अपनानी है, तब तो जाकर आप 100% बोर्ड के एग्जामिनेशन में पासिंग मार्क ला देंगे, उससे अधिक भी ला सकते हैं। तो दोस्तों हम आपको बता दें, बोर्ड के एग्जामिनेशन में सबसे पहले आपको पेपर और कॉपी मिलती है। तो इसमें क्या करना है, आपको कोई भी क्वेश्चन को छोड़कर नहीं आना है, क्योंकि आपको पहले से ही पता है कि हमको कोई भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है, वैसे भी हम फेल हो जाएंगे अगर आप कुछ ना कुछ इसमें लिख कर आएंगे, हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो इससे क्या होगा कि 100% आपका पासिंग नंबर तो आ ही जाएगा। यहां तक तो बात क्लियर हो गई। अब दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपको जो क्वेश्चन आप पढ़ रहे हैं कम से कम उस क्वेश्चन को 3 बार, 4 बार, 5 बार पढ़िए। उस क्वेश्चन में ही आपका आंसर छुपा रहता है, चाहे वो फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो गया, टेंथ ट्वेल्थ या फिर कोई भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले आपको क्वेश्चन को पकड़ना है कि कौन सा क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगर आप 2, 3, 4 बार, 5 बार पढ़ेंगे और आप कभी ना कभी स्कूल, कॉलेज या फिर कहीं गए होंगे कोचिंग वगैरह में, तो आपको वो माइंड में आपकी इमेजिंग होगा कि हाँ ये क्वेश्चन मैंने ये पढ़ा था या फिर ये आ, मेरे फ्रेंड ने इस क्वेश्चन के बारे में ये बताया था। उससे क्या होगा कि आपका यहाँ पे आंसर फॉर्मिंग टेक्निक समझ में आ जाएगी और आप कीवर्ड को पकड़ लेंगे और उसके माध्यम से कम से कम एक पेज तो आप बनाकर लिख ही सकते हैं। उस उस क्वेश्चन से हल्का फुल्का मिलता जुलता अगर आपका आंसर आ रहा है, सही आ रहा है, तो यकीनन मानिए आप उस सब्जेक्ट में पास हो जाएंगे।
तो आपको करना क्या होगा, कोई भी अगर आपका 10 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन, कितना भी क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है, आप खाली न बैठिए, आप उस क्वेश्चन को कीजिए और इमेजिन करके कीजिए, उस क्वेश्चन से मिलता जुलता आंसर आपको लिख कर आना है। अब कुछ इस तरीके से क्वेश्चन आपके सामने मिलता है, जैसे कि मान लीजिए पूछ दिया ओम का नियम यानी कि ओम्स लॉ क्या होता है, तो आपको अगर इसका फॉर्मूला याद है V proportional to आई, तो आप बड़ी ही आसानी से इसका डिफिनेशन दे सकते हैं। किस तरीके से देना है, तो सबसे पहले आपको पता रहना चाहिए विभवांतर क्या होता है, धारा क्या होती है और प्रतिरोध क्या होता है। यानी कि V equal to विभवांतर, I equal to धारा, R equal to प्रतिरोध। तो V proportional to I होता है, तो प्रोपोर्शनल टू को अगर हम हटाते हैं यहाँ पे तो आर आपका जो ओम्स का यहाँ पे रूल हो जाता है वो इसी के अकॉर्डिंग हो जाएगा V equal to R I. तो आप ऐसे भी इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं। यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था में परिवर्तन ना हो तो उस पर प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके सिरों पर लगाए गए विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होती है, यानी कि ये अनुक्रमानुपाती का चिन्ह है। यानी कि कोई भी क्वेश्चन का आंसर देने से पहले आप उस क्वेश्चन को 3 बार, 4 बार, 5 बार पढ़िए और उसी क्वेश्चन में आपका आंसर छिपा रहेगा और अपने माइंड में इमेजिन कीजिए, 4 मिनट 5 मिनट उस क्वेश्चन के बारे में सोचिए और जो आपके माइंड में उस क्वेश्चन से रिलेटेड आंसर आ रहा है वो आप लिख कर आ जाइए। यानी कि सबसे पहले आपको कीवर्ड को पकड़ना है, उस पर फोकस करना है और फ्रेम आंसर आपको अच्छे तरीके से लिख कर आना है। यकीनन मानिए आप कोई भी बोर्ड के एग्जामिनेशन में फेल नहीं होंगे। तो इस टिप्स एंड ट्रिक्स को अपनाइए। अगर आपके पास अगर 5 दिन, 7 दिन या फिर 10 दिन का टाइम रह जाता है तो आप उसमें पढ़ लीजिए, हर एक चैप्टर को पढ़िए, हर एक सब्जेक्ट को पढ़िए। इससे क्या होगा कि और भी ज्यादा आपका कॉन्फिडेंस हाई होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपका कॉन्फिडेंस रहना चाहिए। कॉन्फिडेंस, आप बिल्कुल ही स्ट्रेस ना होइए, आप अच्छे तरीके से बोर्ड के एग्जामिनेशन में अच्छा मार्क्स लाइए। अगर आप खाली हाथ बैठे रहेंगे तो इससे क्या होगा कि आप उस क्वेश्चन का आंसर नहीं लिख पाएंगे और बोर्ड के एग्जामिनेशन में फेल हो जाएंगे। तो आप खाली हाथ ना बैठिए, साफ सुथरा से अच्छी हैंडराइटिंग के हिसाब से आप लिखिए। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आ गया होगा। वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर कर जरूर से आइएगा। और आप बोर्ड के एग्जामिनेशन में कितना परसेंटेज चाहते हैं, फिर, अ, सिर्फ पास होना चाहते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।